गणेश चतुर्थी का दिन रहता है और गणेश जी सोचते हैं, आज मैं मेरे भक्तों की परीक्षा लेता हूँ और यह सोच के वो पृथ्वी पर आ जाते हैं और बच्चे का रूप बदल लेते हैं और एक हाथ में एक चम्मच शक्कर और दूसरे हाथ में एक चम्मच बेसन लेकर वह गांव-गांव चलना शुरू कर देते हैं और बोलते हैं,
कोई मेरे लिए बेसन के लड्डू बना दो, कोई मेरे लिए बेसन के लड्डू बना दो।
जब वो गांव से निकलते हैं तो गांव के लोगों सोचते हैं और बोलते हैं,
अरे ये बच्चा तो पागल हो गया है। एक चम्मच शक्कर और बेसन में कोई लड्डू बन रहे हैं क्या?
और वह मुस्कुरा कर आगे बढ़ जाते हैं और बोलते हैं,
कोई मेरे लिए बेसन के लड्डू बना दो, कोई मेरे लिए बेसन के लड्डू बना दो।
तभी आगे जाके एक छोटे से घर में एक डोकरी रहती थी। वह बोलती है
ला बेटा, मैं तेरे लिए लड्डू बना देती हूँ।
और वह एक चम्मच शक्कर और एक चम्मच बेसन उसको दे देते हैं और जब वो बनाने लगती है तो वो लड्डू बहुत सारे बन जाते हैं और उनकी खुशबू भी काफ़ी बढ़िया रहती है। तो गणेश जी बोलते हैं
कि जाओ दादी, पूरा गांव को न्योता दे दो लड्डू खाने के लिए। आज का भोजन लड्डुओं का होगा और पेट भर के सबको भोजन के लिए आमंत्रित करो।
तभी वो दादी हर गांव-गांव में हर घर जाती है और बोलती है,
आज मेरे घर पे भोजन है लड्डू का, तो आप सबको आना है।
डोकरी के पीठ पीछे लोगों बोलते हैं,
यह डोकरी के तो खुद के खाने के पता नहीं है यह क्या खाना खिलाएगी।
थोड़ी देर बाद गांव के सारे लोग आ जाते हैं और पेट भर के लड्डू खाते हैं और बोलते हैं,
अरे ये डोकरी के तो खुद के वांदे थे खाने के, ये इसने इतने सारी व्यवस्था कहाँ से कर ली, इतना सामान और इतने सारे लड्डू कहाँ से कैसे बना लिए?
तभी अचानक से वो बच्चा गणेश जी में परिवर्तित हो जाता है। अपने असली रूप में गणेश जी आ जाते हैं और बोलते हैं,
भक्तों, मैं तुम्हारी परीक्षा ले रहा था कि तुम्हारा मन क्या है। मैं इस दादी से प्रसन्न हुआ हूँ। मांगो, तुम क्या मांगती हो?
तभी वो डोकरी बोलती है,
भगवान, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ दो वक्त की रोटी चाहिए और आपसे कुछ भी नहीं मांगती।
और गणेश जी वहाँ पे आशीर्वाद देकर वहाँ से चले जाते हैं।